Hello and welcome to Great Online Academy. मेरा नाम है रविंद्र। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग मार्केटिंग और इकोनॉमिक्स के कुछ ऐसे टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे जो dfccil में पिछले एग्जाम्स में भी आ चुके हैं। ये सभी टॉपिक्स दोबारा आने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। dfccil अधिकतर जो टॉपिक्स 2016 में पूछा था उनको 2018 में पूछा था, तो मार्केटिंग 2018 में सबसे पहली बार पूछा गया था। अब अगर 2021 में मार्केटिंग के क्वेश्चंस आते हैं तो ज़्यादा चांसेस है जिनसे 2018 में dfccil ने क्वेश्चंस पहले पूछे हैं उन्हीं से ज़्यादा क्वेश्चंस आएंगे। इसके अलावा मैं आपको ऐसे टॉपिक्स कराऊंगा जिनसे क्वेश्चंस आने की बहुत ज़्यादा संभावना है। तो हर वो टॉपिक जो पहले आ चुका है उनको हम लोग कवर करेंगे, उसके साथ साथ जो टॉपिक्स आने की ज़्यादा संभावना है उसको भी मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए आज के वीडियो में हम लोग सबसे पहले क्या देखेंगे, आज के वीडियो में हम लोग जानेंगे SWOT Analysis क्या होती है। जब भी कोई इंडस्ट्री किसी भी प्रोडक्ट को लॉन्च करती है या कभी भी कोई सर्विसेज लॉन्च करती है या इंटरनल या एक्सटर्नल फैक्टर्स कंपटीशन के पॉइंट ऑफ व्यू से समझना चाहती है तो वो अपने कंपनी के लिए SWOT Analysis को अरेंज करती है। इससे क्या होता है, कंपनी को ये पता चल जाता है कि हमारा किसी भी चीज़ को मैनेज करने में कहाँ पे लूप होल आ रहा है, कहाँ पे हमको दिक्कत आ रही है या कहाँ पे हमारी सर्विसेज बेटर नहीं हो रही है, किस रीज़न से, तो हम उसको पॉइंट आउट करके हटा सकते हैं। इसी तरह जब कोई कंपनी किसी भी प्रोडक्ट को लॉन्च करती है तो वो उस प्रोडक्ट का Product Life Cycle निकालती है। कोई भी प्रोडक्ट मार्केट में हमेशा तो बना नहीं रहेगा, कुछ सालों तक ही उस प्रोडक्ट की डिमांड रह सकती है। तो जब तक उस प्रोडक्ट की डिमांड रहने वाली है उसी के हिसाब से मार्केटिंग स्ट्रेटजीज को बनाया जाता है। इसीलिए Product Life Cycle, जिसको पीएलसी भी कहते हैं मार्केटिंग में, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म है। dfccil exam के लिए ये टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसी तरह Product Life Cycle के बाद हम लोग ये जानेंगे कि BCG Growth Share Matrix क्या होता है। 2018 के पेपर में काउ कैश सबसे ज़्यादा कैश फ्लो करता है, इसमें एक क्वेश्चन आ चुका है जो BCG Growth Share Matrix का है। सो BCG Growth Share Matrix और Product Life Cycle, ये दोनों हम लोग को एक साथ जोड़ के और इसको एक साथ मिला के समझना है। ये दोनों टॉपिक्स आपस में रिलेटेड हैं। हम लोग अगर पीएलसी समझेंगे तभी हम लोग BCG Growth Share Matrix समझ सकते हैं। इसके बाद हम लोग जानेंगे Banking Sector जो हमारे इंडिया का है वो कैसा है, किस तरीके से हमारे इंडिया में बैंक्स इवॉल्व हुए, स्टार्टिंग में कौन सा बैंक आया, कैसे बैंकों का नेशनलाइजेशन हुआ, कैसे और बैंक्स जुड़ते गए और आज के समय में इंडिया में कितने नेशनल बैंक्स हैं, किन बैंक्स को दोबारा से मर्जर किया गया है, इन सभी टॉपिक्स को हम लोग समझेंगे। तो चलिए एक एक करके इन सभी टॉपिक्स को स्टार्ट करते हैं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप प्लीज़ इसे अभी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरे द्वारा दी गई हर एक वीडियो के नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल जाए। देखिए, SWOT Analysis एक बहुत ही आसान चीज़ है। SWOT का फुल फॉर्म होता है strength, weakness, opportunities and threats. जब भी कोई भी कंपनी अपने स्ट्रेंथ, वीकनेस, अपॉर्चुनिटीज और थ्रेट्स की एनालिसिस करना स्टार्ट करेगी उसको हम लोग बोलेंगे SWOT Analysis। SWOT Analysis में कोई भी कंपनी दो फैक्टर्स को लेती है, एक होता है इंटरनल फैक्टर, एक होते हैं एक्सटर्नल फैक्टर। इंटरनल फैक्टर्स में स्ट्रेंथ और वीकनेस आती है। किसी भी कंपनी की कुछ ऐसी स्ट्रेंथ होती है, कुछ ऐसे प्रोडक्ट होते हैं या कुछ ऐसी मार्केट वैल्यू होती है जिसको अपनी स्ट्रेंथ समझती है। या तो उसके एडवर्टाइजमेंट का जो तरीका है वो बहुत ही स्ट्रांग है, या उसकी जो मार्केट शेयर है ज़्यादा लोगों तक उसकी पहुंच है। तो इस तरह की जो चीज़ें होती हैं वो उसकी स्ट्रेंथ में आ सकती हैं। अगर कोई भी कंपनी वीकनेसेस में अपने किसी भी चीज़ को लेना चाहती है तो उसकी वीकनेसेस में आ सकता है कि हम किसी ऐसी जगह पे लोकेटेड हैं जहाँ पे हमको चीप लेबर नहीं मिलता, या हम जिस तरीके के स्किल लेबर चाहते हैं वो हमको नहीं मिलता, या हो सकता है कि उनका जो टर्नओवर है वो उसका जो रेट है वो धीरे धीरे घटता जा रहा है, हाई टर्नओवर उनका इस वक्त नहीं है, या उनको जो भी कॉस्ट पड़ रहा है कंपनी बनाने के लिए। इस तरह के जो वीकनेसेस हैं वो कंपनी अधिकतर अपने वीकनेसेस के पॉइंट में जोड़ती है और स्ट्रेंथ में अधिकतर उन चीज़ों को जोड़ती है जिनसे उनको ज़्यादा मुनाफा हो रहा है। ये सारे फैक्टर्स किसी भी कंपनी के लिए इंटरनल फैक्टर होते हैं, जिससे कंपनी कोई भी जब मैनेजमेंट के डिसीजन लेना चाहती है तो वो ले सकती है। इसी तरह कंपनी को कुछ एक्सटर्नल फैक्टर्स भी अफेक्ट करते हैं, जैसे कंपनी को कोई एक ऐसी अपॉर्चुनिटी मिल जाए मार्केट में जिसको कंपनी पकड़ सकती है, उस कंपनी के पास वो सारी चीज़ें हैं जिसकी वजह से उस अपॉर्चुनिटीज़ को ले सकती है, तो एक तरीके से वो एक्सटर्नल फैक्टर उस कंपनी को स्ट्रांग बनाएगा। तो जो अपॉर्चुनिटीज़ का सेक्टर है वो एक कंपनी में वो सारे एक्सटर्नल फैक्टर होते हैं जिसमें अगर कंपनी इन्वेस्ट करती है तो कंपनी को प्रॉफिट होगा। इसी तरह कुछ ऐसे फैक्टर्स भी होते हैं, थ्रेट्स, जब भी कंपनी किसी भी चीज़ में इन्वेस्ट करती है तो उसको जो रिस्क होता है किसी भी चीज़ के लॉस का, हो सकता है अचानक से उसके पास जो स्किल्ड लेबर थे वो उसको छोड़ के चले जाएं, फिर या हो सकता है कि जो भी वो मटेरियल बना रही है उसका प्राइस बहुत ज़्यादा बढ़ जाए और उसके वजह से उसकी डिमांड ही कम हो जाए। तो इस तरह की जो एक्सटर्नल चीज़ें जो मार्केट पे डिपेंड करती हैं, मैन पावर भी एक तरीके से मार्केट पे डिपेंड करती है, तो इन सारी चीज़ों को हम लोग मानते हैं एक्सटर्नल फैक्टर। तो कंपनी ये काम हर एक चीज़ों के लिए करती है, वो अपने प्रोडक्ट्स के लिए भी करती है, अपने मैन पावर के लिए भी करेगी, वो अपने सर्विसेज के लिए भी करेगी, हर एक चीज़ के लिए वो इन चीज़ों को करती है। अधिकतर कंपनीज ज़्यादातर अपने प्रोडक्ट्स के ऊपर SWOT Analysis करती हैं। जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल दिखा रहा हूँ, इस अगर फर्स्ट पिक्चर में आप देखें कि हमारे स्टेटस के हिसाब से हम देखते हैं, आप cash cow star question mark and dog को अभी नहीं समझ रहे होंगे, आप बस इतना समझिए कि जो हिंदुस्तान यूनिलीवर है ये एक प्रोडक्ट बनाती है वैसलीन। तो अगर वैसलीन इसको बहुत ज़्यादा पैसा लेके आ रहा है और उसमें इसको इन्वेस्टमेंट भी कम करना पड़ रहा है, तो हिंदुस्तान यूनिलीवर के लिए जो सबसे ज़्यादा स्ट्रेंथ वाला प्रोडक्ट हो गया वो हो गया वैसलीन, क्योंकि इन्वेस्टमेंट भी कम है, ग्रोथ रेट और मार्केट शेयर ठीक ठाक है, बहुत अच्छा है और इससे इसको हमेशा पैसा आता रहेगा।
इसी तरह अगर हम लोग बात करें, हिंदुस्तान यूनिलीवर अगर बना रहा है किसान, अगर वो बना रहा है लक्स सोप जो हम लोग इस्तेमाल करते हैं, तो इन सब में क्या होता है कि हैवी इन्वेस्टमेंट लगता है। एक कंपनी पूरी की पूरी जो है तभी रन कर सकती है सोप की इंडस्ट्री जब उसके पास प्रॉपर मैन पावर हो, सब कुछ हो और उसको जो प्रोडक्ट चाहिए वो टाइम टू टाइम मिलते रहे, तो इसके लिए उसको हैवी इन्वेस्टमेंट भी कर, करना पड़ता है। बट ज़रूरी नहीं है कि लक्स सोप के तरह कोई और सोप मार्केट में ना हो, बहुत सारे ऐसे सोप हैं जो उससे भी अच्छे हैं। तो अगर कंपनी एक बहुत अच्छा प्रोडक्ट नहीं बना पाती है बट फिर भी उसकी मार्केटिंग की वजह से और एडवर्टाइजमेंट की वजह से खर्चा करने से अगर उसको रिटर्न आता है तो उसको वो रखती है स्टार प्रोडक्ट में, मतलब ये प्रोडक्ट हमारा चमक सकता है, ये प्रोडक्ट हमारा आगे चल के चमकेगा, इसलिए हम मानते हैं कि ये एक स्टार प्रोडक्ट है। इसी तरह अगर कोई भी कंपनी, एक एग्जाम्पल जो हम ले रहे हैं हिंदुस्तान यूनिलीवर का, उसी का लेते हैं, अगर वो डोमेक्स बनाती है तो डोमेक्स क्या है, अभी इसको नहीं पता कि इसकी डिमांड कितनी ज़्यादा होगी, बट उसने उसको एक तरीके से एक इनिशियल फेज में ला के मार्केट में खड़ा कर दिया। वो देखना चाहती है कि इसकी डिमांड कितनी आती है, अगर इसमें डिमांड ज़्यादा आएगी तो हम लोग इन्वेस्ट करेंगे। तो जो भी क्वेश्चन मार्क वाली चीज़ें होती है, जो क्वेश्चन मार्क प्रोडक्ट होगा वो क्या होगा, किसी भी कंपनी के लिए एक थ्रेट हो सकता है, एक तरीके से उसकी वीकनेस हो सकती है। लेकिन ये इंटरनल प्रोडक्ट है तो ये डायरेक्टली उस कंपनी के लिए एक वीकनेस हो जाएगा। बट अगर इसी प्रोडक्ट को बनाने के लिए अगर उसको मैन पावर नहीं मिलेगा या उसको वो प्रोडक्ट नहीं मिलेगा तो वो उसके लिए एक एक्सटर्नल फैक्टर हो जाएगा, वो उस कंपनी का एक थ्रेट हो जाएगा। इसी तरह जो हमारे डॉग प्रोडक्ट्स होते हैं वो ऐसे होते हैं जिन पे हमने हमने बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट भी कर लिया, बहुत ज़्यादा हमने ग्रोथ करने की उसको मार्केट में कोशिश की, बट मार्केट में वो अपनी जगह नहीं बना पा रहा है क्योंकि वो चीज़ लोगों को पसंद नहीं आ रही है। तो उस चीज़ों को हम लोग बोलते हैं डॉग। डॉग इसलिए बोलते हैं क्योंकि बहुत सारे ऐसे जो प्रोडक्ट हैं, डॉग को बहुत लोग कहना चाहते हैं कि ये एक ऐसा एनिमल है जो लोगों को पसंद नहीं आ रहा है ड्यू टू हैवी इन्वेस्टमेंट भी। बट जनरली में ऐसा नहीं होता, डॉग एक बहुत ही प्यारा एनिमल है, सभी लोग जानते हैं। बट कंपनी के टर्म्स में या SWOT Analysis या BCG मैट्रिक्स के टर्म में जब भी कंपनी अपनी SWOT Analysis करना चाहती है तो वो डॉग प्रोडक्ट्स को किसमें रखेगी, वो अपने सुपर वीकनेसेस में रखेगी, सारी की सारी वीकनेसेस उसकी चली जाएंगी डॉग प्रोडक्ट में, और क्वेश्चन मार्क भी उसके लिए क्या हो जाएगा, एक वीकनेस हो जाएगी। कैश काउ और स्टार प्रोडक्ट क्या हो जाएंगे, स्ट्रेंथ हो जाएगी। इसीलिए जो हमारे एक्सटर्नल फैक्टर मैंने आपको बताया, जब भी किसी चीज़ के लिए हमको कोई चीज़ की डिमांड पूरी करने के लिए अगर हमको सप्लाई ही ना मिले तो वो हो जाता है हमारे एक्सटर्नल फैक्टर। अगर मैन पावर ना मिले या प्रोडक्ट बनाने के जो चीज़ें चाहिए वो ना मिले तो वो सारे कंपनी के हो जाएंगे एक्सटर्नल फैक्टर जो अपने SWOT Analysis में लेती है। तो इससे आपको क्वेश्चन आ सकता है कि कोई भी कंपनी अगर एक्सटर्नल फैक्टर्स की चीज़ों को लेती है और अगर वो एक थ्रेट है तो क्या कंपनी को उससे हैवी लॉस हो सकता है कि नॉर्मल लॉस होगा, या जो वीकनेसेस है उससे ज़्यादा लॉस होगा या थ्रेट से ज़्यादा लॉस होगा। तो मैं आपको बता दूं, अपने वीकनेसेस को कंपनी ओवरकम जल्दी कर सकती है, बट जो थ्रेट्स में चीज़ें आती हैं उनको ओवरकम करना इतना आसान नहीं होता है। तो जो थ्रेट है वो वीकनेसेस से ज़्यादा रिस्की होता है और ज़्यादा नुकसान पहुंचाता है। इसी तरह जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं, अगर पूछा जाए स्ट्रेंथ और अपॉर्चुनिटीज़ में ज़्यादा फायदा कौन पहुंचाएगा, तो आपको ये ध्यान रखना है कि अपॉर्चुनिटीज़ को अगर सही वे में ग्रैब किया गया तो अपॉर्चुनिटीज़ कंपनी के लिए जो आ सकती हैं, जो उनकी स्ट्रेंथ है वो उनको अपॉर्चुनिटीज़ बाहर की पकड़ के उनको अपनी और ज़्यादा स्ट्रेंथ में बदल सकती है। देखिए, Product Life Cycle क्या होता है, कोई भी कंपनी किसी प्रोडक्ट को लॉन्च की, अब उस प्रोडक्ट को लॉन्च करने के बाद कंपनी क्या करती है, एक Product Life Cycle निकालती है जिसमें वो ये देखती है कि कितने टाइम तक हमको इस प्रोडक्ट पे एडवर्टाइजमेंट, मार्केटिंग स्ट्रेटजी, इन चीज़ों पे खर्चा बहुत ज़्यादा करना है। फिर वो देखती है कि ऐसा कौन सा समय आएगा जिसके बाद हमारे ये खर्चे कम हो जाएंगे और हमारा एडवर्टाइजमेंट का जो खर्चा है अब हम लोग लगाएंगे इसके ग्रोथ पे। ग्रोथ पे कैसे लगाएंगे, या तो उसके हम लोग क्वालिटी इंप्रूव करने की कोशिश करेंगे, या तो हम उनको उन सारे मार्केट्स में अवेलेबल कराएंगे जहां पे अभी तक हम लोग अवेलेबल नहीं करा पा रहे थे। हो सकता है स्टार्टिंग फेज में हम उन्हीं मार्केट में लेके जा पा रहे हो जहाँ पे हमको उम्मीद थी, बट जब हम लोग उसको हाई ग्रोथ में लेके जाना चाहते हैं तो हमारा डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो बहुत तेज़ी से हम लोग को बढ़ाना पड़ेगा। तो ग्रोथ फेज में हम लोग खर्चा करते हैं हमेशा डिस्ट्रीब्यूशन को बढ़ाने के लिए, ताकि उसकी जो सप्लाई है वो हर एक मार्केट में पहुंच जाए। फिर क्या होता है, धीरे धीरे हम उसको हर एक मार्केट में पहुंचा देंगे। फिर एक ऐसा फेज आएगा जो मैच्योरिटी फेज कहलाता है। मैच्योरिटी फेज मतलब अब हमको उसको और मार्केट शेयर के लिए खर्चा करने की जरूरत नहीं है, अब हमारा प्रोडक्ट हर जगह मार्केट में पहुंच चुका है। तो अब क्या होगा, इसके बाद हमको उसके जो भी इन्वेस्टमेंट है ग्रोथ के लिए वो हमारे रुक जाएंगे। अब हमको उससे क्या होगा, सिर्फ पैसा ही पैसा आएगा। हमने उस पर इतना एडवर्टाइजमेंट और उसके ग्रोथ पे इतना खर्चा कर लिया है कि अब हमको जो उससे रेवेन्यू है वो रेगुलरली आ रहा है। बट एक समय क्या आएगा जब हम इस पे इन्वेस्टमेंट करना बंद कर देते हैं तो वो प्रोडक्ट की डिमांड धीरे धीरे घटने लगती है, क्योंकि मार्केट में नए प्रोडक्ट आ जाएंगे और वो प्रोडक्ट क्या होंगे, अपने एडवर्टाइजमेंट पे ज़्यादा खर्चा करेंगे, वो उसके ग्रोथ पे ज़्यादा खर्चा करेंगे या हमसे भी सस्ता प्रोडक्ट वो लेके आ जाएंगे। तो क्या होगा, जब हमने कम कर दिया तो दूसरी कोई कंपनी आके हमारे को टेक ओवर कर सकती है। तो इस फेज को हम लोग कहते हैं डिक्लाइनिंग फेज। डिक्लाइनिंग फेज में किसी भी प्रोडक्ट की डिमांड सबसे कम हो जाती है और धीरे धीरे ये डिमांड इतनी कम हो जाती है कि वो प्रोडक्ट मार्केट से फेस आउट कर जाता है। अब उसके बाद उसकी डिमांड दोबारा नहीं जनरेट होगी। तो यही जो पूरा टाइम साइकिल है इसको हम लोग कहते हैं Product Life Cycle.
सबसे पहले हम लोग देखते हैं इंट्रोडक्शन फेज। इंट्रोडक्शन फेज में हम लोग सबसे ज़्यादा एडवर्टाइजमेंट पे ध्यान देते हैं और जो भी चीज़ें हम लोग को कंज्यूमर के बारे में पता करनी है, वो कैसा प्रोडक्ट चाहते हैं, इस पर हम लोग रिसर्च करते हैं। इस वक्त इसमें जो भी खर्चा आएगा हम लोग एक तरीके से इन्वेस्ट करेंगे। हमको इस वक्त पता नहीं होता कि हमारा प्रोडक्ट कितना ज़्यादा ऊपर जाने वाला है। जैसे कि हमने पीछे ही आपको बताया था, जो क्वेश्चन मार्क प्रोडक्ट होते हैं उसमें हम लोग हमेशा इन्वेस्टमेंट ज़्यादा करते हैं, बट उस वक्त हमको पता नहीं होता कि ये प्रोडक्ट हमारा आगे चल के चलेगा कि नहीं। तो जब हम लोग इंट्रोडक्शन फेज में होते हैं तब हम लोग उस प्रोडक्ट को कहते हैं question product. Question mark product जो होता है वो हमेशा स्टार्टिंग फेज में इन्वेस्टमेंट ज़्यादा लेता है, बट मार्केट शेयर ज़्यादा नहीं देता। फिर क्या होता है, वही प्रोडक्ट ग्रोथ फेज में आ जाता है। ग्रोथ फेज में हम लोग इन्वेस्टमेंट भी करते हैं और हम लोग को मार्केट शेयर भी मिलता है। तो हम एक तरीके से खर्चा कर रहे हैं और धीरे धीरे हमारा जो खर्चा है वो हमको ग्रोथ के फॉर्म में या रेवेन्यू के फॉर्म में वापस मिल रहा है। तो ऐसे प्रोडक्ट को हम लोग कहते हैं स्टार प्रोडक्ट। मतलब ये आगे चल के ये चमक सकता है या अभी इस वक्त ये मार्केट में चमक रहा है, क्योंकि हम लोग इस पे खर्चा कर रहे हैं। तो जो भी हम लोग खर्चा कर रहे हैं हमको उसका रिटर्न आ रहा है, तब ऐसे प्रोडक्ट हो जाते हैं स्टार प्रोडक्ट। फिर क्या होगा, धीरे धीरे इन्वेस्टमेंट करते करते हम लोग पूरा मार्केट शेयर जो भी हमको कवर करना था हम लोग उसको कर चुके होंगे। तो हम लोग जो भी अभी तक इन्वेस्टमेंट कर रहे थे ग्रोथ पे, अब हम लोग उसको रोक देंगे या कम कर देंगे। तो इसके बाद क्या होगा, वो प्रोडक्ट हमको सीधा कैश देता जाएगा और हमारा इन्वेस्टमेंट उसमें कम हो जाएगा। तो इससे क्या होता है, अगर हम लोग बात करें सबसे ज़्यादा पैसा किस फेज में आता है, तो सबसे ज़्यादा पैसा आएगा हमारे मैच्योरिटी फेज में। जब कोई भी प्रोडक्ट अपने मैच्योरिटी फेज में पहुंच जाता है तभी हम लोग मार्केट से उसे सबसे ज़्यादा पैसा निकाल सकते हैं। तो इसको हम लोग कहते हैं कैश काउ। जैसे मिल्क काउ होती है उसी तरीके से इसका नाम रखा गया है कैश काउ, ऐसी काउ जो हमको कैश देती है। इसी तरीके जब वो प्रोडक्ट इन्वेस्टमेंट ना करते करते धीरे धीरे मार्केट में डिक्लाइन होता है या दूसरा कंपटीटर हमारे प्रोडक्ट को धीरे धीरे फेज आउट करने लगता है, तो उस वक्त उस प्रोडक्ट को हम लोग कहते हैं डॉग प्रोडक्ट। डॉग प्रोडक्ट में अगर हम अब थोड़ा सा भी खर्चा करेंगे तो हमको रिटर्न आने की कोई भी संभावना नहीं है। तो कंपनी डॉग प्रोडक्ट्स में कभी भी इन्वेस्टमेंट नहीं करती और इसीलिए Product Life Cycle को इस तरीके से बनाया जाता है कि इंट्रोडक्शन फेज में उस प्रोडक्ट को माना जाता है कि ये एक हमारा अभी क्वेश्चन मार्क प्रोडक्ट है। इसके बाद जब वो ग्रोथ फेज में जाएगा उसको हम लोग मानेंगे अभी हमारा स्टार प्रोडक्ट है, और उसके बाद जो वो मैच्योरिटी फेज में पहुंच जाता है तो वही हमारे लिए बन जाता है कैश काउ, वो काउ जो हमको सबसे ज़्यादा कैश दे रही है। तो अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि सबसे ज़्यादा कैश कहाँ से जनरेट होता है, तो आप लोग को इस बात को ध्यान रखना है, Product Life Cycle में सबसे ज़्यादा कैश जनरेट होता है मैच्योरिटी फेज में। और जो हमारा लास्ट फेज है डिक्लाइनिंग फेज, वो सबसे खतरनाक फेज है। अगर हम उसमें कोई भी इन्वेस्टमेंट करेंगे तो वो सीधे हमको लॉस में लेके जाएगा, हमारा प्रोडक्ट अब जो है वो ग्रोथ में नहीं जाने वाला।
देखिए, BCG Growth Share Matrix को समझने के लिए अभी जैसे हम लोग ने पीछे Product Life Cycle में बात की, सबसे पहले कोई प्रोडक्ट में हम लोग जब इन्वेस्टमेंट करेंगे तो क्वेश्चन प्रोडक्ट होता है, उसके बाद जब उसका ग्रोथ फेज आता है तो वो एक स्टार प्रोडक्ट होता है, फिर वो प्रोडक्ट जब धीरे धीरे मैच्योरिटी फेज में आएगा तो वो एक कैश काउ बन जाता है और लास्ट में वो एक डॉग प्रोडक्ट बन जाता है। तो BCG Growth Share Matrix इसी तरीके से बनाई जाती है। जब कोई भी कंपनी कई सारे प्रोडक्ट बनाती है तो वो हर एक प्रोडक्ट के लिए सबसे पहले Product Life Cycle बनाती है। Product Life Cycle बनाने के बाद जो जो प्रोडक्ट जिस जिस फेज में है उसके अकॉर्डिंग वो एक मैट्रिक्स बनाती है और उसमें सारे प्रोडक्ट को पुट करते जाती है। तो इसी तरीके से अगर हम बात करें, इस तरीके से हमारी जो Product Life Cycle चलती है, इसमें जितने भी प्रोडक्ट किसी कंपनी के अगर वो इंट्रोडक्शन फेज में है तो वो क्वेश्चन मार्क में चले जाते हैं। फिर अगर वो प्रोडक्ट हमारे, अ, अभी मैच्योरिटी फेज में नहीं आए हैं, अगर वो ग्रोथ फेज में है तो वो चले जाएंगे स्टार प्रोडक्ट में। अगर वो प्रोडक्ट हमारे मैच्योरिटी फेज में आ चुके हैं तो वो सारे प्रोडक्ट को हम लोग रख देंगे कैश काउ प्रोडक्ट में, और उसके बाद जो भी हमारे प्रोडक्ट अभी डिक्लाइनिंग फॉर्म में है वो सारे को हम लोग रख देंगे डॉग मैट्रिक्स में। तो ये जो चार क्वाड्रेंट है, ये जो आपको मैट्रिक्स दिख रही है, इस मैट्रिक्स में आपका जो सेक्टर सबसे स्ट्रांग है वो आपको बता देगा कि आपके कंपनी का ग्रोथ कितना होने वाला है। अगर आपके पास कैश का प्रोडक्ट ज़्यादा है तो समझ लीजिए आप मार्केट में ज़्यादा कैश लेके आएंगे। अगर आपके पास इस वक्त क्वेश्चन मार्क प्रोडक्ट ज़्यादा है तो आपके पास सबसे कम पैसा आने वाला है। अगर आपके पास डॉग प्रोडक्ट है तो आप लॉस में जा रहे हैं, और अगर आपके पास स्टार प्रोडक्ट है तो अभी आपकी कंपनी ग्रोथ फेज में चल रही है। तो BCG Growth Share Matrix सिर्फ इसीलिए बनाया जाता है कि किसी भी कंपनी के जो डेवलपमेंट है उसको समझा जा सके। चलिए अब हम लोग जानते हैं Banking Sector जो इंडिया का है वो किस तरीके से स्टार्ट हुआ, कैसे कैसे हमारे नए नए बैंक आते गए और कौन से बैंक प्रेजेंट टाइम तक चल रहे हैं। इन सभी चीज़ों को सबसे पहले हम लोग देखते हैं। देखिए, अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछे कि भारत का सबसे पहला बैंक कौन सा है तो आपको आंसर देना है bank of Hindustan. Bank of Hindustan 1770 में बनाया गया था। ये बैंक धीरे-धीरे अच्छे तरीके से काम नहीं कर पा रहा था, क्योंकि कोई भी चीज़ जब पहली बार खुलती है तो उसके मैनेजमेंट में और उसका एक्सपीरियंस किसी भी को भी नहीं होता है, तो वो चीज़ें हो सकता है कई बार वो चीज़ें काम नहीं करती है। तो बैंक ऑफ हिंदुस्तान इसी तरीके से एक अनसक्सेसफुल बैंक बन के रह गया। इसके बाद एक नया बैंक आया, bank of Bengal. Bank of Bengal फिर 1806 में खोला गया और इसको मानते हैं कि ये अच्छे तरीके से काम कर रहा था। तो बैंक ऑफ बंगाल इंडिया का पहला फर्स्ट सक्सेसफुल बैंक हो गया और सबसे पहला बैंक हो गया बैंक ऑफ हिंदुस्तान। अगर इसी तरीके से कोई पूछे कि अगर ऐसा कौन सा बैंक है जो कमर्शियल पर्पस के लिए पैसे देता था या पैसे लेता था, उसमें पैसे जमा होते थे, लोन्स वगैरह दिए जाते थे, तो ये बैंक था अवध कमर्शियल बैंक जो 1881 में खोला गया था। इसी तरीके से अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछे कि पंजाब नेशनल बैंक के बारे में बताओ, पंजाब नेशनल बैंक की ऐसी क्या खासियत है, तो ये एक ऐसा बैंक है जो अभी तक आज तक अठारह सौ पंचानवे में खुलने के बाद सबसे पहले लाहौर में पंजाब नेशनल बैंक को खोला गया। ये आप देख भी सकते हैं, जो फर्स्ट इमेज है पंजाब नेशनल बैंक की है, अठारह सौ पंचानवे जो में जो बैंक खोला गया था और जिन लोगों ने मिल के खोला था वो कई लोग थे। अप्रॉक्सीमेटली आप देख सकते हैं कि ये टोटल दस लोग हो जाते हैं। टोटल दस लोग मिल के पंजाब नेशनल बैंक को खोले थे और लाहौर में सबसे पहले पंजाब नेशनल बैंक खोला गया है 1895 में। और आज भी आप जानते हैं Punjab national bank state bank of India के बाद सेकेंड नंबर का सबसे बड़ा बैंक है, क्योंकि पंजाब नेशनल बैंक बहुत पुराना भी है और इसको जो एक्सपीरियंस वो दूसरे किसी बैंक को नहीं है और ये बैंक बहुत अच्छी तरीके से आज भी काम कर रहा है। तो पंजाब नेशनल बैंक आपको समझ में आ गया। अब इसी तरीके से अगर आपसे पूछे कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया कहाँ से आया, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की शुरुआत कैसे हुई, तो आपको बताना है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया 1955 में नेशनलाइज्ड हुआ है। पहले ये बैंक था इंपीरियल बैंक। इंपीरियल बैंक कब खुला था? 1921 में। तो जो 1921 में इंपीरियल बैंक खुला था, इसको 1955 में जब हमारे इंडिया का इंडिपेंडेंस हो गया तो गवर्नमेंट गवर्नमेंट ने इसको नेशनलाइज कर दिया और इसका नाम भी चेंज कर दिया स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के नाम से। इसी तरीके से अगर हम लोग बात करें स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के बाद जो हमारे चौदह कमर्शियल बैंक थे उनको दोबारा से नेशनलाइज कर दिया गया 1969 में। ये काम इंदिरा गांधी जी के द्वारा किया गया था। इससे क्या हुआ, इंडिया में बहुत सारे रोजगार को जनरेट किया गया और बैंकों के नेशनलाइजेशन से भारत में हर इंसान तक जो बैंक है वो पहुंचने लगा। इसके वजह से जब इसका प्रॉफिट देखा गया और इसकी वजह से इंडिया में जो ग्रोथ रेट था वो धीरे धीरे बढ़ता गया। जीडीपी में भी हमको सुधार दिख रहा था बैंकों के राष्ट्रीयकरण से। तो 1980 में दोबारा से छह बैंकों को और नेशनलाइज कर दिया गया। तो 1980 में हमारे टोटल 20 बैंक हो गए जो नेशनलाइज थे। इसी तरीके से अब अगर हम लोग पूछें कि आज के समय में इंडिया में कितने नेशनलाइज बैंक हैं, तो वो है 12। तो 12 कैसे हो गए जब 20 थे? तो क्या हुआ, कई सारे बैंकों को जब हमारे मोदी जी की गवर्नमेंट आई है तो उसके बाद कई ऐसे बैंक जो लॉस में जा रहे थे, जिनका एनपीए ज़्यादा था, तो उनको अब हटा के उनका मर्जर कर दिया गया कुछ ऐसे बैंक्स में जो उनके एनपीए को सुधार सकें, या जो ऑपरेट नहीं कर पा रहे थे बैंक, उनको ऐसे बैंक में मर्ज कर दिया गया है कि उनका जो ऑपरेशन है वो बड़े बैंक्स ले लें और उनको अच्छे तरीके से अब मैनेज करें। तो क्या क्या किया गया है, सबसे पहला जो हमारा पॉइंट है वो है देना और विजया बैंक को मर्ज किया गया बैंक ऑफ बड़ौदा में, और ये जो है एक अप्रैल नाइन टू थाउजेंड 19 से हो गया। तो देना और विजया बैंक चला गया बैंक ऑफ बड़ौदा में। इसी तरीके से ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स और यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया ये चला गया पंजाब नेशनल बैंक में। इसके बाद पंजाब नेशनल बैंक हमारे इंडिया का सेकेंड नंबर का लार्जेस्ट बैंक हो गया। इसी तरीके जो सिंडिकेट बैंक है उसको मिक्स कर दिया गया केनरा बैंक में। तो जब सिंडिकेट बैंक को केनरा बैंक में मिक्स किया गया तो ये इंडिया का फोर्थ लार्जेस्ट बैंक बन गया। ये जो मैं आपको बता रहा हूँ सेकेंड लार्जेस्ट, फोर्थ लार्जेस्ट, ये आपको याद रखना है। आपसे अगर एग्जाम में क्वेश्चन आए कि फोर्थ लार्जेस्ट बैंक कौन सा बन गया है तो आपको पता होना चाहिए कि अब केनरा बैंक बन गया है। इसी तरह से आंध्रा बैंक और कॉर्पोरेशन बैंक को मर्ज कर दिया गया यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में, और इसके बाद Union Bank of India fifth largest bank बन गया। सेम इसी तरह इलाहाबाद को इंडियन बैंक में मिक्स कर दिया गया है। इंडियन बैंक में जब इसको मिक्स किया गया तो इलाहाबाद और इंडियन बैंक मिल, दोनों मिल के ये सेवेंथ लार्जेस्ट बैंक बन गए। तो इंडियन बैंक इस वक्त इंडिया का सेवेंथ लार्जेस्ट बैंक है, सेकेंड नंबर पे पंजाब नेशनल है, फोर्थ नंबर पे केनरा है और फिफ्थ नंबर पे यूनियन बैंक ऑफ इंडिया है। इसको आप लोग बिल्कुल अच्छे से याद रखेगा। आई होप जितने भी टॉपिक मैंने आपको समझाए ये टॉपिक सारे आपको बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। इन सभी टॉपिक से एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे। जो भी टॉपिक्स मैं मार्केटिंग इकोनॉमिक्स में करा रहा हूँ ये सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है। सभी टॉपिक्स के आप PDF भी फॉलो करिए। PDF आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा जिसका लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहता है। अगर आपको इस लेक्चर से कोई भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स और टेलीग्राम चैनल पर पूछ सकते हैं। Thank you for watching. अब हम लोग मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।